हेलो प्यारे बच्चों मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सब का आपके अपने चैनल त्यारी ओनलाइन में बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास 10 के अर्थ सास्त्र का पहला अध्याय विकास विकास का बहु वेकल्पिक प्रस्ण देखेंगे बहु वेकल्पिक प्रस्णों को देखने से पहले हम विकास के बारे में समझ लेते हैं कि विकास का अर्थ क्या होता है मानव विकास से क्या भी प्राय है किसी देश का विकास किस आधार पर निर्हाज किया जाता है विक्सित देश की से कहते हैं तो ये सारी चीजें हमें जान लेना चाहिए तो विकास, विकास का अर्थ क्या है? तो देखिए बच्चों, विकास विकास सब्द का अर्थ है प्रति वैक्ति वास्तविक्ता आय में दिर्ग कालिन ब्रिधी जब बृधी होगा तभी पता चलेगा कि विकास हो रहा है और इससे देश के लोगों के भौतिक कल्यान में भी बृधी होती है तथा जन जीवन में सुधार आता है यह सब किसकी वज़ा से आता है तो विकास की वज़ा से विकास यानि डेवलापमेंट अब देखिए बच्चों विकास को तीन आधार पर ने धारित किया गया है वो तीन आधार कौन कौन से है तो पहला है प्रतिवेक्ति आए किसी वी देश के विकास के लिए सबसे महत्तपुन क्या है प्रतिवेक्ति आए दूसरा औसत साच्छर्ता वहाँ पढ़े लिखे लोगों की संक्या कितनी है साच्छर्ता यानि पढ़े लिखे लोग साक्षर लोग तो औसत साच्छर्ता कितनी है उस देश की और तीसरा हो जाएगा लोगों के स्वास्ते इस्थिती चीक है? तो इन तीनों पर निर्भर करता है बच्चों किसी भी देश का विकास अब विक्सित देश किसे कहते हैं तो देखें जिन देशों के प्रति वेक्ति आय क्या होती है जादा होती है और जिन देशों में लोगों का जीवन अस्तर क्या होता है उच्चे अस्तर का होता है यह आप क्या सकते हैं कि उनका जीवन अस्तर जो है वा उंचा है रहन सहन खान पान सभी बहुत ही अच्छा है तो ऐसे कुछ देशों के नाम में बता रही हूँ जिसमें संयुक्तराज अमेरिका आ गया जापान आ गया तो यह सभी देश किसमें आते हैं विकसित देश में आते हैं तो चरिया आज हम विकास से सम्बंदित बहुँ वेकलफिक प्रश्णों को देखते हैं प्रस्ण मारा है निम्न लिखिस में से कौन भूमी हीन ग्रामीन मजदूरों के लिए विकासात्मक लक्ष नहीं है पहला उप्चन आपके सामने है बच्चों काम के अधिक दिन और बहतर मजदूरी दूसरा अपने बच्चों के लिए गुनवत्ता पूर्ण सिक्षब्रदान करना तीसरा कोई समाज भेदभाव नहीं होना और चौथा है गाउं में नेता ना बनना तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर बच्चों अब देखिए भूमिहीन ग्रामीन मजदूरों के लिए विकासात्मक लक्ष कुछी इस प्रकार से निधारित किया गया है जैसे अधिक दिन काम और बहतर मजदूरी और प्रस्ण कहा जा रहा है कि कौन सा भूमिहीन ग्रामीन मजदूरों के लिए विकासात्मक लक्ष नहीं है तो पहला तो है दूसरा अस्थानी स्कूल अपने बच्चों को गुनवत्ता पुन्ट सिक्षा प्रधान करने में सक्षम है तो यह भी है तीसरा कोई समाजिक भेदभाव नहीं तो यह भी बच्चों करेक्ट है आंसर क्या हो जाएगा ओप्सन नमबर डी गाउ में नेता ना बनना तो यह कोई मूलभूत कारण नहीं है नेक्स्ट कुश्चिन है निम्न लिखित में से कौन भूमिहीन ग्रामीन मजदूरों के लिए प्राथमिक विकासात्मक लक्ष है पहले पूछा गया था कि कौन सा विकासात्मक लक्ष नहीं है और अब पूछा जा रहा है कि कौन सा है तो पहला देखिए प्रात्मी विकासात्मक है या पे बिजली और पानी की सुबिधा दूसरा अपने बच्चे को सिक्षा करने ही सिक्षित करने योग्य ना होना तीसरा काम के अधिक दिन और बहतर मजदूरी चौथा है सेरों में अस्थानांत्रिद होना तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर ओपसर नमबर सी काम के अधिक दिन और मजदूरी अब देखिए भूमी हिन ग्रामिन मजदूरों में या दपी बिजली और पानी बच्चों को सिक्षा जैसे सुबिधाय महत्तपून होती हैं लेकिन प्राथमिक लक्ष बहतर मजदूरी के साथ अधिक दिन काम करना होगा पंजाब के एक समर्द किसान की सबसे कम उपयोग तकांग्षा क्या होगे पहला उप्षन है अस्थानिय स्कूल उनके बच्चों के लिए गुनबत्ता पूर्ण से इशा प्रदान करने में सक्षम हो तो बच्चों यह तस सभी चाहते हैं दूसरा बिजेस में पढ़ने जाना तीसरा बिजेस में अपने बच्चे को बसाने में सक्षम और चोथा सिचाई के लिए उचिता पूर्ती हो तो यहाँ पर अंसर हो जाएगा उप्षन नमबर भी पंजाब के एक समर्द्य किसान कि सबसे कम उप्योगता कांग्षा होगी बिजेस में पढ़ने जाना ठीक है अधिक डैस प्राप्ट करने के लिए उद्योग पती अधिक बांध चाहते हैं किस चीज के लिए पहला उप्षन है बिजली दूसरा पानी तीसरा कच्चा माल और चोथा सभी तो देखिए बच्चों अधिक बिजली अंसर हो जाएगा उप्षन नमबर ए अधिक बिजली प्राप्ट करने के लिए उद्योग पती अधिक बांध चाहते हैं लेकिन इससे भूमी जल मगन हो सकती है और जीवन क्या हो जाएगा बाधित तो इसलिए इनसान को सिर्फ सुएं के लिए नहीं सोचना चाहिए इस प्रीथी पर अनेक को जीव जन्तू निवास करते हैं सब के बारे में सोचना चाहिए नेक्स क्यूशन आपका है अधिक आयप्राप्ट करने के लिए लोगों को क्या चाहिए पहला नियमित काम दूसरा बहतर मजदूरी अधिक आयप्राप्ट करने के लिए लोगों को या सब ही चाहिए सबसे पहले तो इनसान के पास नियमित काम हो दूसरा मजदूरी बहतर मिले उन्हें और तीसरा उनकी फसलों के लिए उचित मुले हो तो आंसर क्या होगा आप्सन नमबर D अधिक आय की तलास के अलावा लोग सामान व्यभार स्वतंतरदा सुरक्षा और दूसरों के समान जैसी जीजों की भी तलास करते हैं दिया गया कथन क्या दर्साता है पहला उप्शन आपके सामने है लोगों के विकास के लिए मिस्रित लक्ष महत्तपूर्ण है दूसरा लोगों के विकास के लिए सामाने लक्ष महत्तपूर्ण है तीसरा लोगों के विकास के लिए परसपर बिरोधी लक्ष महत्तपूर्ण है और चाथा है लोगों के विकास के लिए समान लक्ष महत्तपूर्ण है तो क्या होगा इसका अंसर? Option number C होगा लोगों के विकास के लिए परसपर विरोधी लक्ष क्या है? महत्तपूर्ण है Next question है अधिक आई प्राप्त करने के अलावा लोग डैस की तलास नहीं करते पहला समान उप्चार दूसरा सुतंतरता तीसा सुरक्षा चोथा भेदभाव तो यहाँ पे हो जाएगा क्या अंसर? भेदभाव Option number D अब देखिए अधिक आई प्राप्त करने के अलावा एक या दूसरे तरीके से लोग समान व्यवार, सुतंतरता, सुरक्षा और दूसरों के समान जैसी चीज़ों की तलास करते हैं वे भेदभाव का विरोद करते हैं और यह सभी महत्तपून लक्षे हैं Next question देखते हैं क्योंकि एक्जाम नजदीक है तो मैं कोसिस करूँगी कि जल्दी से जल्दी जितने अधिक से अधिक प्रश्णों को मैं आपको बता सकूँ तो बताऊंगी Next question हमारा है भौतिक वस्तूओं का क्या आर्थ होता है भौतिक वस्तूओं वो होती हैं बच्चों जिनका हम लाव उठा सकते हैं उदारन के तोर पे कार कार क्या है एक भौतिक वस्तूओं अब हमें घर से कहीं जाना है अगर हमारे पास कार है तो हम कार से जाना पसंद करेंगे कोई पैदल जाना क्यों पसंद करेगा जूते भौतिक वस्तूओं कपड़ा, मसीन, भावन, गेहूं ये सभी क्या है भौतिक बस्तुएं जिसका हम इस्तिमाल करते हैं पहला option है उन्हें देखा जा सकता है दूसरा उन्हें छुआ जा सकता है तीसरा वे मुर्थ हैं और चौथा ये सभी तो क्या होगा इसका correct answer option number D ये वे सभी हैं नेक्स question है वह कौन सा कारक है जिस पर मानव जीवन निर्भर करता है पहला भौतिक चीजें दूसरा गैर भौतिक चीजें तीसरा इन दोनों और चौथा इनमें से कोई ने तो देखिए बच्चों answer हो जाएगा option number C वो भौतिक चीजे भी है और गैर भौतिक चीजे भी है जिस पर मानव जीवन निर्भर करता है अब भौतिक चीजों में कौन-कौन चीजे आती है तो जिसका हम उपयोग करते हैं जैसे कि कार क्या हो गया भौतिक चीजे धन क्या ह पढ़ गया भौतिक चीजे ठीक है कपड़ा हम पहनते हैं वह भौतिक चीजे उसके बाद आ जाता है ग्यार भौतिक चीजे टो ग्यार भौतिक चीज़ों में कौन-कौन सा आएगा देखिए स्वतंत्रता स्वतंत्रता या अग्या रफ बहौतिक में सम्मान opini शुरक्षा भेद भाव ये सभी क्या है गैर भौतिक चीजे हैं ठीक है नेक्स कुशिन है ऐसी कई चीजे हैं जिन्हें आसानी से डैस नहीं जा सकता लेकिन वे हमारे जीवन के लिए बहुत माइने रखती हैं ये अक्सर डैस होते हैं पहला माप अंदेखी दूसरा अंदेखा मापा तीस कई चीजें हैं जिन्हें आसानी से मापा नहीं जा सकता लेकिन वे हमारे जीवन के लिए बहुत ही माइने रखती हैं ये अक्सर अंदेखी होती है क्या होती है बच्चों अंदेखी नेक्स कुशिन है यदि आपको दूर अस्थान पर नौकरी मिल जाए तो इसे स्विकार क करने से पहले आप किस पर विचार करने का प्रयास करेंगे पहला पडिवार के लिए सुविधा दूसरा नौकरी की सुरक्षा तीसा सीखने का अपसर और चौता सभी तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों आपसर नंबर डी सभी अब दीखिए किसी वे वैक्ति को तो अगर घर से दूर किसी अन्य अस्थान पर नौकडी मिलती है तो आपने परिवार की सुविधा के लिए सोचेगा नौकडी की सुरक्षा के बारे में सोचेगा और उसे बहुत सारी चीजे जो है वो सीखने को मिलेगी नेक्स क्वेशन है किस प्रकार का वातावरण अधिक महिलाओं को बिभिन्य प्रकार के कारे करने में अनुमती दे सकता है पहला एक संरक्षित और सुरक्षित वातावरण दूसरा महिलाओं के लिए सम्मान तीसरा बाहर काम करने वाली महिलाओं को अधिक स्विक्रिती और च संदक्षित और सुरक्षित बातावरन होना चाहिए महिला का सम्मान होना चाहिए वज़े जगह पे कारे करती है और बाहर काम करने वाली महिलाओं को अधिक स्विकृति मिलने चाहिए तो आंसर हो जाएगा आप्सन नमबर डी सभी नेक्स क्यूशन है उस देश का चेन करें जहां 500 टन तरल चहरीले कच्रे को खुले में डंप किया जाता है तो वह देश कौन सा है बच्चों जहां ये कारे किया जाता है पहला आप्सन है यूएसे दूसरा अफ्रीका तीसरा जापान और चौथा है च तरल जहरीले कच्रे 500 टन तरल जहरीले कच्रे को खुले में डाला है तो यह अफ्रीका के एक देश आईवरी कोस्ट के अभीद जाम नामक सहर में हुआ है तो देश का नाम हो जाएगा अफ्रीका और यहां पर हम जगा का नाम भी लिख देते हैं ताकि यह आपको याद रह तो देखिए वह जगा कौन सा है आईवरी कोस्ट और आईवरी कोस्ट के अभीद जान याद रखिएगा आईवरी कोस्ट के अभीद जान नामक सहर में अभीद जान क्या है सहर है जब हम बेभिने चात्रों की तुल्ला करते हैं तो आम तोर पर हम चात्रों की एक यादिक महत्पुन विशेस्ताओं को लेते हैं और इन विशेस्ताओं के आधार पर उनकी तुल्ला करते हैं जैसे की मितरता, सहयोग, आंक और यह सभी तो क्या होगा बच्चों इसका correct answer? option number D यह सभी next question है देश की तुल्ला के लिए उनकी डैस को सबसे महत्पुन विशेस्ताओं में से एक माना गया है पहला है घर, दूसरा आय, तीसा, सोना और चौथा संपत्ती तो देखें देश की तुल्ला के लिए उनकी आय, option number B होगा यहां पे को सबसे महत्पुन विशेस्ताओं में से एक माना जाता है अब बच्चों उच्च आय वाले देश जो हैं, वा कम आय वाले देश की तुल्ला में अधिक विक्सित होते हैं नेक्स कुश्चन है देश की आय, देश की डैस की आय है, पहला सभी मंत्रियों, दूसरा सभी निवासियों, तीसरा सभी पुर्सों और चौथा, सभी महिलाओं तो इसका correct answer हो जाएगा option number B, सभी निवासियों नेक्स कुश्चन है देश की कुल आय को उसकी कुल जन संख्या से भाग देने पर क्या प्राप्त होता है, या क्या कहा जाता है पहला option प्रतिवेक्ति आय, दूसरा और शट आय, तीसरा दोनों और चौथा, कोई नहीं तो क्या होगा इसका correct answer, इसका correct answer होगा option number A, प्रतिवेक्ति आय या औश्यत आय कहा जाता है, ठीक है हम औश्यत आय की तुलना करते हैं, जो देश की कुल आय, उसकी कुल जन संख्या से भाग देने पर प्राप्त होती है और उसत आय को प्रतिवेक्ति आय भी कहा जाता है next question है, किसी देश की राश्ट्रे आय को उसकी कुल जन संख्या से भाग देने पर डैस कहा जाता है पहला answer है, सकल घरेलू उत्पाद, दूसरा प्रतिवेक्ति आय तीसा सुद्ध घरेलू उत्पाद, और चौथा है मुल्ले हरास तो answer हो जाएगा option number B प्रतिवेक्ति आय कहते है next question है, प्रतिवेक्ति आय क्या है पहला option, एक देस में पुर्चों के जीवन अस्तर को दिखाने के लिए एक संकेतक दूसरा किसी देस में मंत्रियों के जीवन अस्तर को दिखाने के लिए एक संकेतक तीसरा, एक देस के लोगों के जीवन अस्तर दिखाने के एक संकेतन और चाथा एक देश के बच्चों के जीवन अस्तर दिखाने के लिए एक संकेतन तो प्रतिवेक्ति आई क्या है या पूछा जा रहा है तो इसका अंसर हो जाएगा option number C एक देश में लोगों के जीवन अस्तर को दिखाने के लिए एक संकेतक next question है 2019 में और सबसे अधिक की प्रतिवेक्ति आई वाले देश अमीर देश कहलाए पहला option है US$ 49,300 प्रतीमा दूसरा US$ 49,300 प्रतीवर्स तीसरा US$ 2,500 प्रतीवर्स और चोथा है US$ 2,500 प्रतीमा तो क्या होगा बच्चों इसका correct answer answer हो जाएगा option number B 2019 में US$ 49,300 प्रतीवर्स और उससे अधिक के प्रतिवेक्ति आई वाले देश अमीर देश कहलाते है next question है 2019 में प्रतिवेक्ति आई डेश और उससे कम वाले देश कम आई वाले देश कहलाते है क्या होगा इसका correct answer comment करके बताए पहला option है US$ 2,500 प्रतीवर्स दूसरा US$ 49,300 प्रतीवर्स तीसरा US$ 49,300 प्रतीवर्स से उपर और चाहता US$ 49,300 प्रतीवर्स से कम तो answer हो जाएगा बच्चों option number A US$ 2,500 प्रतीवर्स उससे कम वाले देश का आई होता है किससे कम वाले देश तो विक्सित जो देश होते हैं उससे कम नेक्स कुईशन है भारत डैस देशों की स्रेनी में आता है क्योंकि 2019 में इसके प्रतीवर्स आई US$ 6,700 प्रतीवर्स थी पहला कम आई वाले देश दूसरा मद्यम आई तीसरा अमीर देश और चाहता इन में से कोई नहीं तो क्या होगा इसका correct answer मद्यम आई को दर साता है बच्चों अंसर हो जाएगा option number B next question है मद्य पूर्व के देशों और कुछ अन्य छोटे देशों को छोड़ कर अमीर देशों को आमत्वर पर डैस कहा जाता है क्या कहा जाता है बच्चों आप्सन नंबर C next question है एक वर्ष से कम आयू के बच्चों के प्रती हजार जीवित जन्मों पर होने वाले मौतों की संख्या पहला है नवजात मिरती उदर दूसरा प्रसवोत्तर मिरती उदर तीसा सिस्व मिरती उदर और चौथा अंडर फाइव यर मिरती उदर तो क्या होगा इसका correct answer answer is option number C सिस्व मिरती उदर एक वर्ष से कम आयू के बच्चों के प्रती हजार जीवित जन्मों पर होने वाले मौतों की संख्या next question सिस्व मिरती उदर के गन्ना में किस आयू वर्ष के गन्ना की जाती है पहला जन्म और एक वर्ष के बीच दूसरा जन्म और दो वर्ष के बीच तीसा जन्म और पांच वर्ष के बीच और चौथा है जन्म और पांच वर्ष के बीच तो answer हो जाएगा option number A जन्व और एक वर्ष के बीच कि जो आयू होती है उसे कहा जाता है सिसु मिर्तिव दर नेक्स क्यूशन है साक्षता दर डैस आयू बर्ग में साक्षर जनसंक्या के अनुपात को माती है पहला उप्षन है साथ और उससे अधिक आयूबर्ग दूसरा अठारा और उससे अधिक आयूबर्ग तीसरा तीन और उससे अधिक आयूबर्ग चोथा है कीस और उससे अधिक आयूबर्ग तो इसका correct answer हो जाएगा option number A साथ और उससे अधिक आयुवर सिक्षा सुविधाओं के अप्रयाप्त प्रामधान और सिक्षा के महत्तो किसका महत्तो बच्चों? सिक्षा के महत्तो के बारे में लोगों में जागरूपता की कमी के कारण अन्य देशों की तुल्ना में भारत में साक्षर्टा दर तुल्ना आत्मक रूप से क्या है? कम है नेक्स कुश्चन निबल उपस्थित अनुपाद से आप क्या समझते हैं? पहला इसका तातपरे स्कूल में भाग लेने वाले 6-10 आयुवर्स के बच्चे दूसरा इसका तातपरे स्कूल में भाग लेने वाले 12-15 आयुवर्स के बच्चों की कुल संख्या तीसरा इसका तातपरे स्कूल में भाग लेने वाले 14-15 आयुवर्स के बच्चों की कुल संख्या तो ये इसका तातपरे हो जाएगा 14 से 15 आयू वर के बच्चों की कुल संख्या या क्या कहलाता है निवल उपस्थे ती अनुपाद नेक्स क्वेशन है आय के अलावा कौन से कारक हमारे जीवन के महतपुन पहलू है पहला है प्रदूशन मुक्त वातावरन दूसरा एक रूप मुक्त जीवन तीसरा संकर्मन रोक से सुरक्षा और चाथा है सभी तो आंसर इसका हो जाएगा बच्चों उपसन नमबर दी सभी ओके तो यहाँ पे आय के अलावा पूछा गया था तो आंसर हो जाएगा उपसन नमबर सभी अब देखिये पैसा जो है वा सब कुछ नहीं खड़ी सकता पैसा में प्रदूशन मुक्त वाता वरन खड़ीद करके नहीं दे सकता वहा हमें रोक मुक्त जीवन नहीं दे सकता है ना नेक्स कुश्चन है भारत में ग्रामी छेतर में लड़कियां कभी-कभी माद्यमिक अस्तर की सिक्षा प्राप्त करने में सक्षम नहीं होती निमलिकित में से कौनी सिस्ति का सही कारण है पहला समाज का दिमाग जेट जो लड़कों को बैतर माद्यमिक और उच्छ सिक्षा प्राप्त करना पसंद करता है दूसरा गरिवी के कारण लोग अपने बच्चों की बुनियादी सिक्षा प्रदान नहीं कर पाते हैं यानि समर्थ रहते उसमें तीसरा है गाउं में महिलाएं भी प्रमुक्रिश्ची कारेवल का घठन करती है जो फिर से उनके अनुशाशन के लिए काम करती है और चौथा सभी हो जाएगा तो इसका आंसर होगा बच्चों आप्सन नमबर डी सभी अब समाज के लोगों की मान सिक् करना है बैतर से बैतर सिक्षा देनी है और उन्हें नौकरी दिलवाना है और एक करन तो गरीबी भी है बच्चों लोगों के पास इतना पैसा नहीं है कि वह अपने बच्चों को अच्छे से स्कूल में पढ़ा सके चीक है नेक्स क्वेशन है केरल में डैस सीसु का प्रयाप्त प्राब्धान है क्या होगा इसका करेक्ट आंसर कमेंट करके बताएं पहला कम दूसरा उच्छ तीसरा नहीं और चौथा है बहुत अधिक तो केरल में सिसु मिर्तिव दर क्या है बहुत ही कम है अंसर हो जाएगा ऑप्सन नमबर ए नेक्स क्वेशन है सार्व में काला बाजारी को लोगप्रिये बनाना चौथा इन में से कोई नहीं तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्सन नमबर भी नियंतरन जमा खोरी नियंतरन प्रिक्रिया और चार्जिंग पर नियंतरन नेक्स क्वेशन है तमिलाडू में ग्रामीन छेतरों में रहने वाले 10 परतीशत लोग रासन की दुकान का उप्योग करते हैं जबकि पशिम बंगाल में केवल 10 परतीशत ग्रामीन लोग ऐसा करते हैं पहला है आठ पच्छतर दूसरा नब्बे पैंतिस तीसरा अठारा में रहने वाले 90 परतीशत लोग राशन की दुकानों का उप्योग करते हैं जबकि पशिम बंगाल में केवल 35 परतीशत लोग ग्रामीन लोग ऐसा करते हैं नेक्स क्वेशन है यह पता लगाने का एक मत तरीका क्या है कि हम ठीक से पोशित हैं या नहीं पहला ऑप्शन है ब अंसर ऑप्शन नमबर डी बोडी मास इंडेक्स और इसे सॉट फॉर में बच्चों बी एम आई के रूप में भी जाना जाता है नेक्स क्वेशन है बी एम आई के गन्ना कैसे की जाती है सही क्रम बताना है आपको पहला वैक्ति का वजन मापा जाता है दूसरा उचाई में विवाजित किया जाता है तो यहां पर आपके सामने चार उप्शन ने बताना है कि कौन सा सही क्रम में है आंसर हो जाएगा बच्चों आप्शन नमबर ए पहले फिर दूसरे फिर तीसरा ठीक है नेक्स क्वेशन है यदि एक बेम आई डैस से अधिक है तो वैक्ति सामा पहला आपके सामने ओप्शन दिया है 18.5 और 20 दूसरा है 25 18.5 तीसरा 18.5 और 25 चौथा है 20 और 18.5 तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर ओप्शन नमबर भी 25 और 18.5 नेक्स क्वेशन है डैस द्वारा प्रकाशित मानविकास रिपोर्ट लोगों के सैक्षिक अस्तर उनकी प्रति वेखती आई कि आधार पर देशों की तुलना करती है पहला है आई एम एफ दूसरा यू एन डीपी तीसरा यूनेसको और चौथा यू एन डीपी तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर ओप्शन नमबर भी यू एन डीपी अब देखिए बच्चों यू एन डीपी द पर देशों की तुलना करती है नेक्स कोईशन है यू एन डीपी द्वारा प्रकाश से देशों की तुलना लोगों के डैस की आधार पर देशों की तुलना करता है पहला स्वास्ति की इस्तिति दूसरा सैक्षी कस्तर तीसरा प्रतिवेक्टी आय और चौथा है ये सभी तो मारतिये का मानवी का सूचकंग hdi rank क्या है पहला option है दो सो बारा दूसरा एक सो 89 तीस एक सो उन्चार एक तीस और चौथा है तीन सो चौदा तो इसका correct answer होगा option बारें बताया है तो मुझे आसा है कि आप इसका आंसर जरूर जानते होंगे अब देखिए मानव विकास सुचकांग जिससे सौट में हम HDI कहते हैं ठीक है 2020 में कब 2020 में 189 देशों में से भारत का अस्थान था 133 ठीक है 133 अस्थान था तो यहां पर क्या हो जाएक आंसर उप्सन नमबर भी 189 देश नेक्स कुशन है निम्न लिखित में से कौन सा संगठन HDI भारत की गनना करता है पहला UNDP दूसरा UHID तीसरा GDP चोथा इन में से कोई नहीं तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर बच्चों आंसर हो जाएगा उप्सन नमबर ए UNDP ओके नेक्स कुशन है प्रतिवेक्ति आई की गनना सभी देशों के लिए डैस में की जाती है यूडो रुपे डॉलर पॉंड किसमें की जाती है तो बच्चों प्रतिवेक्ति आई की गनना सभी देशों के लिए डॉलर में की जाती है किसमें डॉलर में की जाती है ताकि चीज की तुलना की जा सके तो इसका अंसर हो जाएगा option number C next question है हमें यह प्रीथवी अपने पुर्जवजों से विरासत में नहीं मिली हमने इसे अपने बच्चों के आधार लिया है यह सब्द किसने कहा है तो क्या होगा इसका अंसर option number C लेस्टर ब्राउन ने कहा था तो बच्चों लेस्टर ब्राउन कौन था या एक क्रांती कारी था कौन था क्रांती कारी next question है बीसवी सताब्दी के उतरार्ध में कई वैज्ञानिक चेताब्नी देते रहे हैं पहला स्वास्त और पोर्शन अस्तर गिर गया है दूसरा प्रति वैक्ति आयस्थीर है तीसा संसाद्नों के अस्तर ठिकाओं है और चौथा विकास के अस्तर ठिकाओं नहीं है तो क्या होगा इसका अंसर option number D बीस्वी सताब्दी के उतरार्ध से कई वैज्ञानिक चेताब्नी देते रहे हैं कि विकास के अस्तर ठिकाओं नहीं है बीस्वी सताब्दी के उतरार्ध से कई वैज्ञानिक चेताब्नी देते रहे हैं कि विकास के प्रकार और रस्तर ठिकाओं नहीं है नेक्स क्यूशन है पिछले वीस वर्सों के दोरान भारत में कितने जिलों में जल अस्तर में चार मीटर से अधिक की गिरावट आई है तो आंसर हो जाएगा option number D 300 से अधिक नेक्स क्यूशन है देश का कितना हिस्सा आपने भूजल भंडार का उप्योग कर रहा है पहला एक चौथा है दूसरा एक दस्वा तीसरा एक तिहाई और चौथा है आधा तो कितना हिस्सा होगा बच्चों आंसर हो जाएगा option number C एक तिहाई हिस्सा नेक्स क्यूशन है भूजल का आति प्रियोग विसेस रूप से कहां पाया जाता है पहला पंजाब दूसरा पश्मी यूपी तीसरा मद्य और दक्षिन भारत के पठाड़ी चेत और चौथा है सभी तो क्या होगा इसका आंसर कमेंट करके फटावट बचाएए इसका आंसर बच्चों अब देखिए भूजल का आति प्रियोग विसेस रूप से पंजाब का पंजाब और पश्ची मुत्तर प्रदेश यूपी पश्ची मुत्तर प्रदेश यानि यूपी के क्रिसी सम्मिद्र छेत्रों मद्य और दक्षिन भारत के कठोर चटानी पठाड़ी छेत्र कुछ तठ यह चेत्र तेजी से बढ़ती सहरी वस्तियों में पाया जाता है तो आंसर यहां हो जाएगा ऑप्सन नमबर डी सभी नवी करनिये के बारे में बात कर रहा है हमने नवी करनिये और गैर नवी करनिये पढ़ा है न नवी करनिये किसे कहते हैं जिसका उप्योग करके हम उचे दुबारा बना सकते हैं और गैर नवी करनिये किसे कहते हैं ऐसा वस्तून या ऐसी पदार्थ जिसका उप्योग तो ह लाखो वर्सों का समय लग जाता है तो यहां नवी करनी ये संसादों में कौन सा होगा भूजल नेक्स कुछिशन ने पर्यावरन छरण के परिणाम राश्ट्रिय या राज्य की सीमाओं का सम्मान नहीं करते निम्नलिकित में से कौन सा कथन इस कथन के पूस्टी नहीं करता है पहला है पर्यावरन छरण मुद्दा अब एक छित्री या राश्ट्रिय मुद्दा नहीं है दूसरा हमारा भविस से एक साथ जुरा है सभी मानव जाती के विकास की इस्थीरता आवश्चक है और पर्यावरन से बचाने की हमारी सामाने जिम्मेदारी है तीसरा है इन देशों तीसरा है इन दिनों विदेश में बिभिन्ने देशों में यह चर्चा का विसे है चौथा ग्लोबल वार्मिंग ऐसी ड्रेन इत्यादी को एक रांस्ट द्वारा नियत्यत किया जाता है यह सोच और समाधान खोजने का नीजी मामला है क्या होगा इसका करेक्ट आंसर वच्चों ऑप्सन नमबर डी होगा नेक्स कुशन है किसी देश का विकास सामाने तक किसके द्वारा निधारित किया जाता है पहला है प्रतिवेक्ति आई दूसरा इसका ओसस साक्षर्ता तीसरा अपने लोगों के स्वास्त और चौथा सभी तो आंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर डी सभी प्रतिवेक्ति आई पर भी करता है औसस साक्षर्ता पर लोगों के स्वास्त की स्थिति पर नेक्स कुशन होगा भारत में मानव विकास सूच कांके स्डियाई के अस्तर में डैस के मादिम से सुधार नहीं किया जा सकता पहला गुनवत्ता सिक्षब बढ़ा कर दूसरा अच्छी स्वास्त देखवाल सुविधाई बढ़ा कर तीसरा आई एम आर बढ़ा कर और चौथा सुध उपस्तिति अनुपात बढ़ा कर तो क्या होगा इसका correct answer इसका correct answer होगा बच्छों option नमबर C आई एम आर बढ़ा कर अब देखिए सुध उपस्तिती अनुपात, गुनबत्ता, पूर्ण सिक्षा और अच्छी स्वास सुवधाओं को बढ़ा कर HDI में सुधार किया जा सकता है तो बच्चों ये वीडियो यहीं समापत होता है वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल न भूले वीडियो पसंद आया हो तो इससे लाइक करना बिल्कुल न भूले अपने दोस्तों के साथ सेर करना बिल्कुल न भूले साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले मिलते हैं आप से इसी अध्याय के बहुबैकल्पिक प्रश्णों के साथ तब तक के लिए आप सभी का धन्यवार